Hello and welcome to foodfied. आज हम बनाएंगे wax. ये घर पे आसानी से बनने वाली wax है। काफ़ी लेडीज़ को अभी lockdown में प्रॉब्लम हो रही है इस चीज़ को लेकर कि उनके चेहरे पे बाल आ रहे हैं या हाथों पे बाल आ रहे हैं, तो इनके लिए हम घर पे wax बनाएंगे तो बहुत आसानी से बनती है। तो यहाँ पे हमने लिया है एक कप मोटी चीनी, एक चौथाई कप लेमन जूस और एक चौथाई कप पानी। इन सबको मैं इस एक बर्तन में डाल के मिक्स कर लूँगी और इस पैन को हम चढ़ा देंगे गैस पे। तो एक साथ ही आप सबको मिला लीजिए इस तरीके से और फिर हम इसको गैस पे रखेंगे। अब हम इसको, हमें इसे बॉईल करना है, तब तक बॉईल करना है जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। ये देखिए चाशनी जो है वो बनने लगी है, बट हमें इसका कलर अभी चेंज करना है। पहले थोड़ी लाइट ब्राउन होगी, हल्की सी लाइट ब्राउन होने लगे तभी भी आपको इसको हिलाते रहना है, क्योंकि हमें ओवर बॉईल नहीं करना है इसको, वरना तो ये कैंडी बन जाएगी, wax नहीं बनेगी। ये देखिए इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे, एक कटोरी में पानी लेंगे और इसको चेक कर लेंगे। इस देखिए कटोरी में हमने पानी लिया और इसमें डाला और हम इकट्ठा करके इसको देखेंगे कि ये बहुत ज़्यादा हार्ड है या बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है या इसकी कंसिस्टेंसी जैसे हमें चाहिए वैसी हुई कि नहीं। तो ये देखिए एक सॉफ्ट बॉल बन गई है और ये इतनी है कि इसको अगर हम खींचेंगे तो एक तार जैसा बन रहा है, तो वैसा कुछ हमें बनाना है। देखिए इस तरीके से हो जाना चाहिए। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हम कटोरी में निकाल लेंगे। इसे हमें गरम अप्लाई नहीं करना है, इस वक्त ये बहुत ज़्यादा गरम है तो इसको बिल्कुल ना छुएं आप। और जब ये एकदम ठंडी हो जाएगी तब हम इसे अप्लाई करेंगे अपने हाथों पे। तो sugar wax जो होती है उसको आप गरम नहीं यूज़ कर सकते, आपको उसको ठंडा करके ही करना पड़ेगा। और बाकी wax के हिसाब से ये बहुत इफ़ेक्टिव है, बहुत अच्छा रिज़ल्ट भी देती है और घर पे आराम से बन जाती है और ख़र्चा भी बहुत कम आता है। तो देखिए ठंडी होने के बाद कुछ ये ऐसी हो जाएगी। तो आप थोड़ी सी क्वांटिटी को अपने हाथों से ऐसे ले लें और इसको हमें इस तरीके से खींच खींच के सही करना है, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट ऐसे ही अप्लाई करोगे तो ये तार तार छोड़ेगी, बट अगर आप इस तरीके से इसको बार-बार खींच खींच के कर लोगे तो ये सही कंसिस्टेंसी में आ जाएगी। ये देखिए अब उंगलियों से आसानी से उतर रही है ये और एक अच्छी शेप में आ रही है। तो अब हम इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो ऐसे आपको बॉल बना लेनी है और अपने जहाँ पे भी आपको अप्लाई करना है इसे, वहाँ पे आपको बालों के जिस तरीके से ग्रोथ है उस तरी उस तरफ़ से आपको इसे खींच के लगाना है और फिर उल्टी साइड से इसको खींच देना है। तो ये काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट देगी आपके अपर लिप्स पे भी अच्छा रिज़ल्ट देती है, facial hairs पे काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट देती है। तो आप ज़रूर बनाएँ और मुझे बताएँ कि आपकी वैक्स कैसी बनी थी और अगर अच्छी लगी तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.